इग्नू के किसी भी सब्जेक्ट का फ्री Guess Paper लेने के लिए Study Height App को डाउनलोड करें और हमारे यूट्यूब चैनल Study Height को सब्सक्राइब करें। Then हम आपको किसी भी आपके एक सब्जेक्ट का फ्री Guess Paper provide कराएँगे।
सो फ्रेंड, आज की वीडियो में हम बात करेंगे काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक पर। जैसा कि आप सभी को पता है, जून 2023 टर्म एंड एग्जामिनेशन के लिए जो असाइनमेंट सबमिशन प्रोसीजर अभी चल रहा है उसकी Last Date 31 मार्च 2023 है। बट काफ़ी स्टूडेंट के माइंड में ये क्वेश्चन है कि क्या ये डेट Extend होगी, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट के अभी असाइनमेंट कंप्लीट नहीं हुए हैं। किसी के एक सब्जेक्ट का असाइनमेंट बाकी है, किसी के दो सब्जेक्ट के असाइनमेंट बाकी हैं। इसी तरीके से स्टूडेंट के काफ़ी असाइनमेंट अभी कंप्लीट नहीं हुए हैं, जिसकी वजह से वो डाउटफुल हैं और थोड़े परेशान भी हैं कि क्या इसकी डेट को Extend किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। So according to past record, जितना भी लास्ट तीन या चार साल में मैंने ऑब्जर्व किया है इसकी Last Date को, उसके अकॉर्डिंग Last Date बढ़ने के जो चांसेस हैं वो 90% से भी ज़्यादा हैं, क्योंकि हर बार इग्नू 31 मार्च तक ही असाइनमेंट सबमिशन, सबमिशन के लिए स्टूडेंट को बोलता है, बट स्टूडेंट किसी ना किसी कारण से असाइनमेंट सबमिट नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से IGNOU Assignment Submission की Last Date को Extend करता है। और अगर इग्नू की Last Date Extend IGNOU करेगा तो पूरे मार्च के बाद, यानी कि पूरे अप्रैल मंथ तक आपकी Last Date Extend होगी, यानी कि 30 अप्रैल तक। बट इसकी पॉसिबिलिटी 90% से ज़्यादा है और ऐसा नहीं है कि मैं आपको कंफर्म बता सकूं, क्योंकि कंफर्म जब तक नहीं कर सकते जब तक कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आता है। बट हर बार की तरह इस बार भी डेट को Extend करने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं, डेट Extend हो जाएगी जहाँ तक मेरा ओपिनियन है। बट फिर भी आप कोशिश करें कि आपके असाइनमेंट 31 मार्च से पहले कंप्लीट होकर सबमिट हो जाए, क्योंकि अगर आप इसमें डिले करेंगे तो हो सकता है 1% अगर आपको कोई चांस ना मिले असाइनमेंट फर्दर सबमिट करने का, तो आपको किसी तरह की प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। एटलीस्ट उतने असाइनमेंट तो आप 31 से पहले सबमिट कर दें जिनके आप एग्ज़ाम दे सकें। अगर आपका कोई एक असाइनमेंट रह जाता है, सपोज that आपके 5 सब्जेक्ट हैं और 4 के असाइनमेंट कंप्लीट हैं, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप, आप उस एक असाइनमेंट के लिए बाकी 4 के असाइनमेंट को पेंडिंग ना रखें, उन चारों के ही असाइनमेंट 31 से पहले सबमिट कर दें। अगर इन केस कोई नोटिफिकेशन इग्नू की वेबसाइट पे आपको नहीं मिलता है या फिर कोई इन्फॉर्मेशन आपको नहीं मिलती है मेरे थ्रू या किसी, किसी भी माध्यम से, इसलिए आपके जितने असाइनमेंट प्रिपेयर हो गए हैं उनको आप सबमिट कर लें ताकि आपको कोई प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। एंड सेकंड चीज़ ये कि आप जब भी असाइनमेंट सबमिट करने जाएं अपने इस सेशन के लिए, तो असाइनमेंट की रिसीविंग आप ज़रूर लेके आएँ ताकि आपको इन फ्यूचर कोई प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट जल्दबाजी में असाइनमेंट सबमिट कर देते हैं बट उनके पास कोई रिकॉर्ड नहीं होता कि उन्होंने असाइनमेंट सबमिट किए हैं, जिसकी वजह से उन्हें बाद में प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। काफ़ी बार स्टूडेंट के मार्क्स अपडेट नहीं होते हैं या उनके असाइनमेंट मिस हो जाते हैं, तो इस वजह से इस चीज़ का ध्यान रखें और असाइनमेंट सबमिशन स्लिप को आप ज़रूर बना के लेके जाएँ। असाइनमेंट सबमिशन स्लिप हमारी Study Height App पर अवेलेबल है, वहाँ जाकर आप एक क्लिक करके ही डाउनलोड कर पाएंगे। वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर लीजिए ताकि इन फ्यूचर आपको प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। एंड रही बात Last Date की, तो Last Date Extend हो जाएगी, हर बार होती है तो इस बार भी होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा है। बट मैं आपको सजेस्ट यही करता हूँ कि हमेशा Last Date से पहले ही अपने सारे काम कंप्लीट कर लें ताकि बाद में आपको परेशानी ना हो। Last Date के भरोसे आप ना बैठें, क्योंकि Last Date पर काफ़ी प्रॉब्लम फेस करने को मिल सकती है। हो सकता है आपका study centre open last, last day पर हो या ना हो, आप असाइनमेंट सबमिट करने जा सकें या ना जा सकें, तो इसलिए इन सब चीज़ों को अवॉइड करें और Last Date पर फोकस ना करते हुए असाइनमेंट कंप्लीट करने पे अपना फोकस ज़्यादा रखें। थर्टी फर्स्ट से पहले हो सकता है नोटिफिकेशन आपको मिले और नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा चांसेस हैं कि नोटिफिकेशन आएगा, तो इसलिए आप पैनिक ना करें और टेंशन ना लें। अगर आपका कोई असाइनमेंट कंप्लीट नहीं भी हुआ है तो उसके लिए आपको टाइम मिल सकता है, इसके चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। सो उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए हेल्पफुल रही होगी और जो स्टूडेंट थोड़ा पैनिक कर रहे थे उन्हें भी रिलैक्स मिलेगा और टेंशन की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। असाइनमेंट सबमिशन प्रोसीजर को आप इतना, इतना बड़ा इशू भी ना मान के चलेंगे जिससे आपको कोई इफेक्ट पड़ेगा, बट इसको इतना लाइटली भी नहीं लेना चाहिए कि उस, उसको आप बिल्कुल ही ढील छोड़ दें। इसलिए थोड़ा सा फोकस करके अपना असाइनमेंट प्रिपेयर करें और उसे जल्द से जल्द सबमिट करें। सो उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए हेल्पफुल रही होगी एंड इस वीडियो को सभी अपने इग्नू स्टूडेंट के साथ शेयर करें और अगर आपने Study Height App को डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड कर लें, वहाँ पर मैं सभी अपडेट्स आपको देता रहता हूँ और साथ ही साथ वहाँ पर Guess Paper और सॉल्व असाइनमेंट भी आपको मिल जाएंगे। एंड अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली सभी अपडेट आपको इस चैनल पर मिल सकें। Then मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Till then take care and good bye.